Hello dosto, आज मैं आप लोगों को बहुत ही आसान तरीका से samosa बनाने के लिए बताऊंगी। अगर आप सभी दोस्तों को मेरा ये रेसिपी पसंद आए तो video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए आज का रेसिपी हम शुरू करते हैं। तो एक पौवा मैदा लिए हैं। अब हम इसमें दो बड़े चम्मच घी, देसी घी डालेंगे। स्वाद अनुसार नमक डालकर हम इसको अच्छे तरह से मिक्स कर लेंगे। तो सर्दियों के मौसम में हम बना रहे हैं तो हम इसमें गुनगुना पानी डालेंगे। थोड़ा थोड़ा डाल करके अच्छा आटा को अच्छे तरह से गूँथ लेंगे। तो आटा को हम टाइट ही गूँथेंगे। अब हम इसको साइड में रख देते हैं। तो चलिए अब हम चटनी बनाते हैं। तो कढ़ाई में दो बड़े चम्मच तेल डालेंगे। तेल गर्म होने के बाद जीरा, प्याज, टमाटर को डाल देंगे। अब हम इसमें मटर डालेंगे। सभी को एक मिनट पकाने के बाद हम इसमें उबाला हुआ आलू डालेंगे। तो हम पहले ही आधा केजी आलू उबाल लिए हैं। अब हम आलू को अपने हाथ से इसे दबा करके सभी को गूर लेंगे। अब हम इसको चटनी में डाल देते हैं। डालकर हम इसको अच्छे तरह से मिलाएंगे। अब हम इसमें एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, स्वाद अनुसार नमक, धनिया पत्ता डाल देंगे। डालकर हम इसको अच्छे तरह से मिक्स कर लेंगे और तो देखिए चटनी बन गया है। अब हम इसको निकाल लेते हैं। तो अब हम आटा को इस फिर से इस तरह से कर लेंगे और इसका लोहिया काट लेंगे। चलिए अब हम इसको बेलते हैं। तो इस तरह से हम इसको गोल गोल घुमा करके पूरी की तरह बना लेंगे और इसको हम बेलेंगे। तो हम इस तरह से बेल लेंगे, फिर इसको इस बीच में काटेंगे। तो एक और हम बेल के आप लोगों को दिखाती हूँ। इसी तरह से हम सभी पूरियाँ बेल लेंगे। इसी तरह से हम इसको लंबा करके बेल लेंगे। अब हम फिर इसको बीच में काट देंगे। तो इसी तरह से सभी पूरियाँ बेल लेंगे। अब हम एक पूरी एक पूरियाँ लेंगे और इसको अपने तलहटी पर रख कर इस तरह से इसको फोल्ड करेंगे। तो हम इसको अच्छे तरह से मोड़ेंगे और इसको हम जोड़ जहाँ है उसको अच्छे तरह से चिपकाएंगे ताकि खुले ना। अब हम इसमें चटनी डालेंगे। चटनी डालकर हम इसको चिपकाएंगे और यहाँ थोड़ा सा इसको मोड़ेंगे और फिर इसको हम चिपका देंगे।
तो देखिए ये बन गया है। अब हम दूसरा बना करके दिखाती हूँ। तो चारों साइड से हम पानी या तेल लगा देंगे। फिर एक कोने से इस कोने में ला करके इसको मिलाएंगे और अच्छे तरह से दोनों को चिपकाएंगे। अब हम इसमें चटनी डालेंगे। डालकर फिर से चारों साइड से पानी या तेल लगा देंगे और बीच में इसको यहाँ पर मोड़ देंगे और फिर इसको चिपका देंगे। इसको हम अच्छे तरह से चिपकाएंगे ताकि यह खुले ना। अगर खुल गया तो सारा तेल भी बर्बाद हो जाएगा और samosa भी ख़राब हो जाएगा। तो इसी तरह से सभी समोसे हम बना लेंगे। तो हम रिफाइन को पहले ही गैस पे गर्म होने के लिए रख दिए थे। आप तेल या रिफाइन कुछ भी यूज कर सकते हैं। गर्म होने के बाद हम इसमें samosa डाल देंगे। samosa डालकर हम गैस को मीडियम कर देंगे और इसको मीडियम तौर पर बारह मिनट तक पकाएंगे। बारह मिनट होने के बाद हम गैस को ऑफ कर देंगे और पाँच मिनट तक तेल में इसको पकाएंगे। उसके बाद हम samosa निकाल लेंगे। तो देखिए कितना अच्छा samosa बनकर तैयार है।